हलो यिंडियों है में हो सुनाधा दे रिव्यू करने वाली हूं तो बहुत दिन बाद मैं प्रोड़क्त की रिव्यू कर रहे हूं एक्चली मैं कोई ऐसी प्रोड़क्ट ढूंड रही थी जो मतलब जो प्रोड़क्ट मतलब जीस प्रोड़क्ट को रिव्यू देने में मुझे उतना ही मज़ा आएगा जितना आप लोगों को ये एक प्रोड़क्ट मतलब देखने में मज़ा आएगा तो बस एक प्रोड़क्ट ऐसी है जिस प्रोड़क्ट को मैं बहुत दिनों से यूज़ कर रही हूँ और उसका रिजल्ट इतना है तो बस इसलिए मैं आ गई हूँ आप लोगे साथ सेयर करने के लिए क्या आपकी हेरफॉल हो रही है और आप एक अच्छा सा जो result देता है एक ऐसी ओनियन हेर ओयल ढूण रही है तो बस आज वीडियो आपके लिए है ब्रैंट चाहे कोई भी हो उस ब्रैंड का ओनियन हेर ओयल आपको मिलेगा ही मिलेगा क्योंकि onion के जो juice है onion hair मतलब onion oil हमारे सर्च में हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छे है इसलिए चाहे हो company क्यों ना मतलब कोई भी क्यों ना हो मतलब brand कोई भी हो उस brand के एक product ऐसी आपको मिलेगा कि onion hair oil, onion shampoo यह आजकर बहुत जादा trending में भी चल रहा है बहुत लोग, मतलब बहुत सारे लोग ढूंड भी रहे हैं एक अच्छे product अच्छे company का onion hair oil onion hair shampoo मैं भी ढूंड रहती है आप लोग की तरह एक ऐसी product जो मैं उझे मतलब जिस product को मैं खरीदने के बाद अच्छे result भी मिला है तो बस एक ऐसी product है यह यह है blossom की तरफ से anti-grey hair gain onion hair oil यह मैं पहले बाद बोल दूँ इसको मैंने मैं भी onion एक अच्छे onion hair oil ढूंड रही थी तो यह ढूंते ढूंते यह मुझे मिल गया है यह आपको यह onion oil यह आपको मैंने इसको Amazon से खड़ी दी है यह बस इसकी वेबसाइट में blossom की वेबसाइट में आपको मिलेगी और एक मतलब Amazon में मिलेगी और कही पे भी यह product नहीं मैं तो नहीं दिखी हूँ तो बस यह मैंने Amazon यह एक plastic bottle में आती है ऐसे चोटो सा एक container में आती है इसको ऐसे अंदर से ऐसे dropper की तरह है यह यहाँ पे एक छेद करने के बाद यूज करी जाती है यह oil के बारे में पहले बता दू यह बहुत ही जादा lightweight है बिल्कुल भी चिपचिपाहाट नहीं है अभी मैंने थोड़ी देर पहले मेरे बालों में यह यूज के है तो यह onion oil मैं काफी दिनों से यूज करी हूँ और result मुझे मिला है बात करते हैं इसकी यह ingredient की तो इसके अंदर है sandflower oil, sesame seeds oil, castor oil, coconut oil, jojoba oil onion seed oil, black seed oil रतन जूत extra आमला oil, rosemary oil and vitamin E तो इसके अंदर कोई अलग से color added नहीं किया हुआ है फिर भी आप देख रहे हो इसका color है लाल तो यह है यह जो रतन जूत extra है इसके लिए इस onion hair oil का color बस ऐसे लाल color की है इसके अंदर अलग से कुछ color add नहीं किया है इसका fragrance के अगर बात करें तो इसका fragrance भी उतना ज्यादा रहाई नहीं है light है जिन लोगों की fragrance से थोड़ा सा problem होती है जिन लोगों की उतना भी problem नहीं देगा इसकी fragrance तो बस इसके अगर आगे जाके में एक बात बोलना चाहूं तो बो है इसकी price तो आप अगर market में onion hair oil कहीं पर भी कही ब्रैंड का आपको मतलब आप लेने जाओगे तो आपको minimum 3-4-500 में तो minimum आपको देना ही पड़ेगा पर ये इस ब्रैंड का आप कोई भी product ले लो सच मैं मुझे नहीं पता था पहले अगर पहले ही पता था तो मैं बहुत दिन पहले ये product use कर लिए होती तो इस brand का कोई भी product आप खड़ी दोगे तो उसका उसका price 200 के नीचे ही होता है तो इसका भी price 200 के नीचे ही है तो इसका price है इसका price है 199 और ये मुझे 199 में ही मिला है मैंने जैसे बुला है Amazon से लिए थी तो इसका price 199 एक ऐसी product जो आपको result देगा और उसके साथ साथ budget friendly है ऐसा कोई नहीं है जो ये बोल पाएगा कि ये मैं खड़ीद नहीं सकती हूँ इसको खड़ीदना मेरे मतलब मेरे बस में नहीं है ऐसा कोई नहीं बोल सकते हैं 200 है 200 बस है और तो 200 रुपए से कोई भी एक अच्छे product खड़ी थी सकते है तो बस definitely इसको try करना है या definitely try करना है आप लोग इसकी benefit की बात करें तो ये promote hair growth prevent breakage and thinning dealing with graying maintain scalp pH and fight scalp infection इतने सारे benefits है ये oil use करने की इसके अंदर 1500 ml की quantity है तो अभी मैं use करूँगी ये oil को तो पहले पर तो ये oil जैसे मैं ने बुला ये oil बहुत लाइट है light weight है एक दब चिपा हाट बिल्कूल भी नहीं है और तो जैसे आप देख रहे हो मेरा उतना भी खतम नहीं हुए तो इसलिए है क्योंकि ये oil जादा लेने की जरूरत नहीं है जैसे आप देख रहे हो ये oil ये ली साई है इसका कलर है लाल तो ये जादा लेने की जरूरत नहीं है बस आपको क्यूच डॉप लेनी है बस आपको scalp पी लगानी होती है अगर आप चाहे तो पूरे लेन्द में भी आपके मतलब लगा सकते हो तो वैसे मैं ऐसे मैं लगाते हूं ताके मेरे direct scalp पे जाए मेरे जो oil है वो तो उसको लगाने के बाद मैं पूरे बालों में ऐसे मसाज कर लेते हूं तो देखना यह लगाने के बाद पूरे बालों में एक sign sign सा आती है तो कहीं दिनों से मैं यूज़ करें हूं यह यूज़ करूँ है तो आज मैं यूज़ करूँगी करल में शैंपू करूँगी अजकर बहुत लोग ऐसे बोलते हैं कि ओएल मत लगाओ और मेरी बात करूँ तो ओएल लगाना मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं और ओएल की बहुत सारे बेनिफिट्स है हमारे बालों के लिए अगर तो यह लोग पता नहीं कि मतलब किसके लिए बोलते हैं तो अगर आप मेडिसीन भी खाओगे कुछ बिमारी है उसके लिए अगर आप मेडिसीन खाओगे उसका भी एक साइड एफेक्ट होता है अगर आप सही क्वांटिटी में नहीं यूज करते हो नहीं खाते हो तो मेडिसीन भी गलत मतलब यह करते हैं तो वैसे ऑल भी करते होंगे अगर आप सही मतला में यूज नहीं करोगे अगर आप दिन बर दिन ऑल को अपने स्कैल पे मतलब बालों में लगा के छोड़ दोगे तो ह का यह होगा तो मैं बूलूंगी ओयल हमारे बालों के लिए डेफिनेटली अच्छे है मेरे मेरे बालों के लिए ऑईल एक बहुत ही अच्छे मतलब रिजल दिए है बड़ा-बड यूज दिये है और बड़ रिजल दिये है और आज नहीं मैं बचपन से use किये है तो करल मैं shampoo करूगी तो इससे जादा दीन आप नहीं रख सकते हो अपने बालों में oil तो आपको hair fall होने की chances रहती है अगर आपके पास अगर आप comfortable नहीं हो पूरे एक दिन के लिए आपके बालों में oil रखने की तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि सुभे उठके oil लगा लो तीन चार घंटे आपके बालों में oil लगा के रखो उसके बाद आप shampoo कर लो तो आपको उतना problem नहीं होगा I think मैं comfortable हूँ इसलिए मैं आज लगाई हूँ ये मैं आज पूरे दिन रखोंगी मतलब रात को रखोंगी और काल सुभे मैं shampoo कर लोंगी तो आप एक onion oil ढूंड रहे हो जो आप use कर सकते हो अपने बालों के लिए अपने बालों के healthiness के लिए आपके बालों को ताके आपके बालों मतलब ठीक है आज के product review इतना ही अगर आपको ये product थोरा सा भी लगा हो या फिर helpful लगा हो तो please मुझे comment करके बता सकते हो और बस मेरे चनल को like से subscribe जरूर करना तो फिर मिलेंगे आगले वीडियो पे तब तक बाबाई